देखिए हमारे गांव बिचपुरी में एक ऐसा कलाकार जो छुपा हुआ कलाकार गांव के अंदर बड़ा हुआ छोटा सा बच्चा जो ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं है लेकिन उसकी कला आप, आपको बताते हैं जो पत्थरों की जो कला है वो कितना बड़ा कलाकार है। ये छतरियाँ उसी के हाथ की बनी है पूरी और इसने सिर्फ एक डेढ़ इंच के पत्थर को जोड़ जोड़ करके और ऐसे पिलर बना दिए अंदर सरिया लोहे का डाल करके। और ये देखो,
ये आप देख पा रहे हैं इस छतरी को, ये इतनी सुंदर छतरी है कि देखने से अपना मन मोह होती है। और वो जो कलाकार है उससे भी हम लोग मिलेंगे। जब तक मैं उनकी बनाए उनके हाथ की बनाई हुई कुछ चीज़ें आपको दिखाता हूँ। देखिए आप चलिए, <clears throat> जैसे ये देख पा रहे हैं छतरी, इसके अलावा भी मैं आप चीज़ दिखाता हूँ आपको। आप ये जो देख पा रहे हैं, ये देखिए ये गुलदस्ता है और इसके अंदर देखो ये जो उगा रखा है वो कितना प्यारा लगता है ये। और इन दोनों की ये गुलदस्ता की ये देखो शान देखिए कितनी गजब और इतनी प्यारी लुकिंग। और जो सेटअप किया है ना वो बहुत प्यारा सेटअप किया है। यानी कि गांव के अंदर भी आज भी ऐसे छिपे हुए कलाकार हैं जिनको ज़रूरत है बाहर निकालने की, तो हम चलते हैं और उस कलाकार से मिलते हैं। दोस्तों अभी कुछ देर पहले मैंने आपको कुछ छतरी और कुएं के वहाँ का सीन दिखाया था और जो कारीगर हैं उनसे मिलवा रहे हैं हम लोग, तो हम जानते हैं उनका परिचय और उनसे थोड़ा सा पूछते हैं वो कौन सी जगह रहते हैं।
जी सर, मेरा गांव बाजोली है, तहसील खंडार है, जिला सवाई माधोपुर है। मेरी जाति प्रजापत है, मेरा नाम हेमराज है। बा जो भगवान भगवान हनुमान जी कोठी वाले का मंदिर, एक एक पत्थर है ना, जो भी है, जो छटाई हुआ, जो मेरे हाथ से ही पूरी छटाई हुई है उसकी। अभी उसको छः छः महीने पहले उसका निर्माण हुआ था।
मंदिर जो बनाया है और मंदिर के अलावा इसने कई जगह पर ऐसी कलाएं दिखाई है अपनी, एक से एक तराशे हुए पत्थरों को आकार देना है और कई तरह की मूर्तियाँ, कोई भी चीज़, कैसी भी कला, कैसा भी डिज़ाइन, ओल्ड से लेकर के नए ज़माने तक का, और ख़ुद के दिमाग से क्रिएशन करता है ये लड़का। ये बहुत ही हमारे यहाँ का कलाकार लड़का, हमारा मित्र मंडल से भी है, मेरा गांव का बहुत ही कलाकार है।
हनुमान जी का जो दृश्य देख रहे थे, जो वहाँ की जो कुआं है उस मंदिर के पास में, उस कुएं का जो ऊपर की छतरियाँ, मॉन्यूमेंट्स वगैरह और जो पत्थरों की जो कारीगरी की है, बेहतरीन कारीगरी की, इतनी सुंदर कारीगरी की है कि मैं देख के ही रह गया कि इसको कैसे बनाया होगा। तो मैंने ऐसा कलाकार से मिलना चाहिए। तो हम इसी गांव के अंदर आए हैं उस कलाकार से मिलने के लिए, बहुत दूर से आए हैं। जो हमारे बनवारी है, बहुत अच्छा कलाकार है, उसने बताया और हम इस बावड़ी उसको मंदिर को देखने के लिए आए हैं और उस कलाकारी को देखने के लिए आए। वो कला को देख के हम बहुत प्रभावित हुए हैं, बहुत खुश हुए हैं। मेरा नाम गजानन्द सिंह है और मैं सवाई माधोपुर रणथंभौर से।
बहुत अच्छा शिल्पकार है। इसने अपने हाथों से एक एक पत्थर लगा लगा के एक पत्थर जोड़ जोड़ के बहुत अच्छा छतरी बनाई है जो मंदिर पे अभी देखी थी हमने। बहुत अच्छा कलाकार है।
हमारे ये हेमराज जी प्रजापत है गाँव बाजोली से जो मंदिर पर निर्माण किया गया है तो उसका मतलब शिल्पकार है ना जो इतने एक एक पत्थर को ऐसे डिजाइन दे करके इतनी अच्छी मतलब वो खड़ी की है जो कि देखने में बहुत सुंदर लगती है और अच्छा मतलब इनका बहुत ही हाथ का मतलब वो बहुत ही अच्छा वो है और ताकि और आगे भी इतना प्रोग्रेस करते हैं कि अभी तो बारह महीने छः महीने पहले ही बनाई थी। तो इस प्रकार हम इनसे मिलने आए हैं और बहुत अच्छे मतलब शिल्पकार है।